है निश्चु को जो स्लाम अदिली बंदे का ना मैं वेलकूम है चैनल को लोग वेलकूम टू आज की वीडियो अब वेलकूम है ना काफी मस्त हो चलिए यह बताता हूं यह लगवड़ा पीर पर नोगजा पीर पढ़ता है हमारे आजपास यह लगवग यहां से पढ़ता है है 35 किलोमेटर तो हापर मैं अकेला जा रहा हूं वहाँ पर मुझे कुछ काम भी है और लेकिन सबस्ते पहले हम जाएंगे नोगजापीर पर वहाँ पर घुमते हैं और आपको भी घुमाते हैं जाकर क्या है वहाँ पर देखिया या चलकर हुई पर तो मैं लिगा फिलाल ना खाने को इंजविग करता हूं और फिर चलते हैं फ्यूं नोगजापीर सहरनपूर अलेकर चलते हैं अमें ठाली अपनी बाइक अब सहरनपूर जाते हुए ना जब भी आप सहरनपूर जाते हैं तो जो रोड पर गिरी निरी आती है जो वरक्स खड़े ने इसे इनका ना अपना अलागी मज़ा है आपको दिखाता हूं इस साइलेंट मोल्ड पर म्यूजिक लगा कर कितना मज़ा आता है इसमें दिखाते हैं जैसे मैं आपको कहता हूं ना गर सटक पर कोई ऐसे पत्थर या इंट पड़ा हो तो इसको अटा दिया करते हैं यह न काफी मोटी इंट थी इसमें फिलाल टायर चड़ाया जो ट्रक होता है ने उसका अगर बाइक का चड़ता तो डिस बैलन्स हो सकती थी और गिर भी सकते आपके पास पोर विलर एक खड़ी किजिए कोई तासा नहीं है यहां पर फिलाल अंदर चलते हैं देखनें घूमते हैं मजा लेते हैं थोड़ा यह बोड़ा लगाया जी पड़ लीजेगा फ्वीड़ा को पाउस कर गए नो गजा फीर काफी फैमस है यहां पर काफी जारीन आते हैं यह जी नो गजा तीर, नो गजा, यानि के एक गज में होते हैं तीन फुट, तीन फुट, नो गजा सत्ताइस, सत्ताइस फिट की कबर है यह है, चलिए हमने यहाँ पर दूरू सरीप तो पढ़े लिए, और गुचास पास दिखाते हैं यहाँ को, सुन्दर न जा रहा है, गजा पी रहे, नो गजा बोलते हैं, जानि के जो एक गज होता है उसमें तीन फिट होता है, कितना होता है तीन फिट, यानि के यहाँ पर है 17 फिट की मजार यह जो हमने यहाँ पर देखिए दरूसरीफ पढ़ा यहाँपर, अगर आप सारांपुर के आस पास से हैं, पुरा वी लोग गे रखा है पहले गर आपको मेरा पुरा वो लोग देखना है तो डिस्क्रप्शन में में उसका लिंक डाल दूँगा आप देख सकते हैं और फिलाल यहां पर एक पकसी है उनको दिखाता हूं काफी मसत हैं दूपना काफी सकते हैं इसलिए पिंजरों में घुसे हुए हैं बाहर नहीं है फिलाल दो कुक्ते जो जिसको मुर्गा बोलते हैं केवल हमें भारत दिखे मैंने नहीं आगे एक खास बात देखे हैं यहां पढ़ना चार धारमी का स्थल एक साथ है नोगजा पीर हो गया मुसलिम और आपका यहां पर हनुमान मंदिर, राम मंदिर, नाग मंदिर, गुरु दुवारा यहां पर सब है अगर आप यहां पर आते हैं तो आप बिलकुल एक स्थैड में इनको देख सकेंगे बिलकुल यह अगल बगल है आजू बाजू दोनों दिखाता हूँ उनको भी आपको जो पाने में फिस रखते हैं जो कलोरफुल होती है जो फिस होती है मचलिया होती है कितने अच्छे लग रहे हैं यहां पर भी वो है आपको उसको भी दिखाता हूँ और इनको ने यहां पर जो पार्क है ना कितना अच्छा डैकोरेट किया है पार्क नहीं वही पर अंदर ह भोले ना जो बहुत अच्छा डेकरूट किया है दिखाते हैं कितना अच्छा चलते हैं मुझे आज एक चीज सीखने को मिली वाई आया है एसे पत्थर लाओंगा और उन पर कलर करके अपने गर पर रखोंगा जो पार के वहां पर कापि अच्छे लगेंगे रियली में यहां पर आपको मंकीज भी मिल जाएंगे दो चार ज्यादा तो नहीं है और गई फिलाल नम नोगजा पीर से बाहर निकल गए है और फिलाल नोगज खाने का मने है देखते हैं क्या खाते हैं हलीम बिर्यानी अगर मिल गएने तो मज़ा आ जाएगा देखते हैं कहीं पर खोज कर गए मिलती है नहीं तो चलते हैं फिलाल यहां से निकलते हैं लेचे जी बड़ी मुस्किल से दुकान मिली है हलीम की साहरनपूर में और मैंने ले लिया यहाँ पर यह मातर ही नहीं दिया 30 रुपेगा और 100 रुपेगा मैंने पैक्ट करा लिया है जिसको घर जाकर खाएंगे चलिए जिसको फिरिस करते हैं जली से कर्मी इतनी है फिलाल काफी ज्यादा और में लेना हलीम ले लिया है यहां पर घर के लिए इसको घर जाकर खाते हैं और हलीम में काफी मजाया रियली में खाने में और फिलाल एक पेल का जूस पीते हैं यहां पर बईया पेच रहे हैं तो चलते हैं कि चचा की इतना का गिलास एक 20 दे दिए एक मुझे गर्मी इतनी है मैस बहुत ज्यादा जिसे ही आप सहर में आते हैं ना जब ऐजार में आते है तो आपको गर्मी और ज्यादा महसूस होती है फिलाल हमने हलीम ले लिए और फिलाल पीते हैं जूस जो बेल का जूस है और फिर आपसे मिलते हैं हयात को लेने जाना है और मिलते हैं गड़ पर जाकर तो पीते हैं जूस ही लिए लिए मुझा बद्ग करना गाओ है तो इसको फिनिस करते हैं और आपसे मिलते हैं आपसे मिलते हैं आ जब गार जाकर हली इन अपने गपर अपने गर पर फिलाल हईयात को न और आप से मिल दें कल नेक्स टोलोग में क्योंकि वह लंबा हो गया है आपको मेरा वलोग केसला जो हमने आपको घुमाया आज जो नोगजा पीर ता जो 27 ठी कबरती और वहां पर कुछ टेंपल भी थे अगर आपको आप पर जाना है तो बिल्कुल जाहिए यह साहरन पूर मे आपकेगा आपकेगा और हां लाइब में कुछ भी हो जाएगा दिन पर आद रेगा और बोली जगा और हां सब सही है अ झाल